नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chandni, welcome to Hit TV. Green tea के बजाय पीजिए blue tea, सिर दर्द और पीरियड्स दर्द होगा दूर। चाय भारतीय लोगों की फेवरेट ड्रिंक है। सुबह उठते ही अधिकतर लोगों को चाय की तलब होती है। अधिकतर भारतीय घरों में सुबह की शुरुआत चाय के गरम-गरम कप के साथ ही होती है। हालांकि क्षेत्र और टेस्ट के अनुसार देश के अलग-अलग इलाके में लोग अलग-अलग तरह की चाय पीना पसंद करते हैं। आजकल जबलपुर में अनोखी चाय लोगों को पसंद आ रही है। यह है ब्लू चाय। इसे सुकून वाली चाय भी कहा जाता है। यह ब्लू चाय green tea से भी ज़्यादा फायदेमंद है। आइए जानते हैं क्या है यह blue tea और क्या इसके फायदे। blue tea के फायदे। जबलपुर में कई जगह मिलने वाली ब्लू चाय दरअसल अपराजिता के फूलों से तैयार चाय है। अपराजिता के फूलों के देवताओं का प्रिय फूल माना जाता है और पूजा पाठ में इसका उपयोग किया जाता है। अपराजिता के फूल की चाय एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। यह इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ-साथ बॉडी को डिटॉक्स भी करती है। blue tea से सेहत को लाभ। चाय के शौकीनों के अक्सर एसिडिटी का सामना करना पड़ता है। खासकर ऐसे लोगों को समस्या ज़्यादा होती है जिनकी बॉडी में मेटाबॉलिज्म की रेट कम होती है। ऐसे लोगों के लिए ब्लू चाय बहुत फायदेमंद साबित होती है। इससे बॉडी के मेटाबॉलिज्म की रेट में सुधार होता है। इसके साथ ही अपराजिता के फूल में पाए जाने वाले औषधि गुणों और एंटीऑक्सीडेंट गुणों के कारण blue tea के सेवन से सर दर्द, पीरियड्स के एंटीन, बॉडी में पेन, एनर्जी की कमी, वीकनेस, मेमोरी वीक होना, आस्थमा, खांसी, डिप्रेशन और हाइपरटेंशन जैसी परेशानियों से राहत दिलाता है। उसके सट्टा ही वेट पर कंट्रोल रखने में भी मदद करता है। कैसे बनाएं blue tea? Blue tea बनाना बहुत आसान है। एक पैन में पानी गर्म करें और उसमें तीन से लेकर चार अपराजिता के फूल डाल दें। अब इस पानी को अच्छी तरह से उबाल लें और फिर छान लें। इसके बाद इसमें एक चम्मच शहद डालकर मिला लें। अब आप इस blue tea को एंजॉय कर सकते हैं। आपको बता दें कि डायबिटीज़ के मरीजों के लिए यह चाय किसी वरदान से कम नहीं है। नीली चाय पीने से ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। धन्यवाद।